Hello, कैसे हो आप लोग? Welcome back to my channel. आज अप्पे बनाएंगे, बहुत ही टेस्टी और हेल्दी अप्पे बनाएंगे। इसे बिना रवा और बिना चावल दाल का बनाएंगे। एक बोल में एक कप रागी का आटा डालेंगे, इसे नाचनी भी बोलते हैं, मड़ुआ भी बोलते हैं इसको। एक कप डालेंगे रागी का आटा, वन फोर्थ कप सूजी डालेंगे। रवा है बारीक वाला डाले हैं, आप चाहे तो सूजी भी डाल सकते हैं मोटा वाला। वन फोर्थ कप चावल का आटा डालेंगे। चावल का आटा डालने से अप्पे बहुत ही क्रिस्पी बनता है, बहुत ही टेस्टी बनता है रागी के आटे का अप्पे। वन फोर्थ कप दही डालेंगे। दही को आप चाहे तो फेंट कर भी डाल सकते हैं। वन फोर्थ कप पानी डालेंगे। पानी डालकर इसे मिक्स कर लेंगे। आप अप्पे को सिर्फ सूजी से भी बना सकते हैं, रवा से। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे मिक्स करेंगे। वन फोर्थ कप और इसमें पानी डालेंगे, थोड़ा थोड़ा डालकर इसे मिक्स करेंगे। बहुत ही टेस्टी और हेल्दी अप्पे बनकर तैयार होगा। टोटल ही वन फोर्थ कप पानी डाल लिए हैं। टोटल इसमें हाफ कप पानी इसमें डाल लिए हैं। पानी डालकर इसे मिक्स कर लेंगे। एक मिनट इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, फेंट लेंगे इसे। ढककर इसे आधे घंटे के लिए रखेंगे। आप चाहे तो एक से डेढ़ घंटा के लिए भी रख सकते हैं। आधे घंटे के लिए इसे ढककर रखे हैं। आधा घंटा हो गया है, एक बार इसे मिक्स कर लेंगे। हल्का सा और ये थिक हो गया है। स्वाद के अनुसार इसमें नमक डालेंगे। आप अपने पसंद से इसमें सब्जी डाल सकते हैं। बारीक कटा हुआ लाल मिर्च डाले हैं, आप चाहे तो चिल्ली फ्लेक्स डाल लें। हरी वाली मिर्च लाल हो गया है, उसे ही काट कर डाले हैं। प्याज डाले हैं, ये एक मीडियम साइज़ का प्याज है, इसे बारीक बारीक काट कर डालेंगे। आपके पास हरा वाला प्याज है तो आप उसे भी डाल सकते हैं, इसकी पत्ती और प्याज को। ग्रेट किया हुआ गाजर लेंगे, गाजर को छीलकर धोकर साफ़ कर लिया है, इसे ग्रेट करके डालेंगे। आप चाहे तो बारीक बारीक काट कर भी डाल सकते हैं। आधा टमाटर लिए हैं, टमाटर का बीज निकाल कर और इसका पल्प निकाल लेंगे, फिर इस बारीक बारीक काट कर डालेंगे। हरी धनिया की पत्ती डालेंगे, थोड़ा सा ज़्यादा ही डाले हैं धनिया पत्ती। भुना हुआ मूंगफली का छिलका निकाल कर इसे डालेंगे। पाँच से छः काजू को बारीक बारीक काट कर डालेंगे। इन सभी को डालकर इसे मिक्स कर लेंगे। आप अपने पसंद से और भी सब्जियां डाल सकते हैं इसमें, मटर, पत्ता गोभी, स्वीट कॉर्न भी डाल सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारी सब्जियां को, ढककर 10 से 15 मिनट के लिए रखेंगे। 15 मिनट के बाद इसे चेक कर लेंगे, अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे एक बार। बस इसे इतना ही थिक रखेंगे, ज़्यादा पतला नहीं करेंगे।
एक छोटा चम्मच इनो डालेंगे। इनो के ऊपर ही दो चम्मच पानी डालेंगे। पानी डालकर एक बार इसे मिक्स कर लेंगे। इनो को डालने के तुरंत बाद इसे बनाकर तैयार कर लेंगे अप्पे को। ज़्यादा देर के लिए इसे नहीं रखेंगे। अप्पे पैन को गर्म कर लेंगे, इसमें घी डालेंगे। आप चाहे तो तेल भी डाल सकते हैं। तो ज़्यादा तेल या घी नहीं डालेंगे, एक से दो बूंद के करीब इसमें डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालना है। अप्पे को इस तरीके से अप्पे पैन में फिल कर लेंगे सभी को। इसे ढककर दो से तीन मिनट के लिए एक साइड पहले पका लेंगे। सभी में बैटर को फिल कर लिए हैं, इसका ढक्कन लगाकर दो से तीन मिनट के बाद इसे चेक करेंगे। तीन मिनट हो गया है, ढक्कन हटाकर इसे चेक कर लेंगे। एक साइड से ये सिक गया है, इसे पलट लेंगे। आप चाहे तो ऊपर से फिर से इसमें तेल या घी डाल सकते हैं। बहुत ही कम तेल में बनकर तैयार हो जाता है, बहुत ही हेल्दी बनकर तैयार होगा। सभी को पलट कर फिर से ढक कर रखेंगे, इसे फिर से तीन मिनट के बाद चेक कर लेंगे। छः से सात मिनट में अप्पे सीख जाता है। अंदर आप चाहे तो टूथपिक डाल कर इसे चेक कर सकते हैं। आपको जितना क्रिस्पी पसंद है उस अनुसार से आप इसे बना लें। सभी अप्पे को निकाल लेंगे, फिर उसी पैन में इस गर्म करके इसमें घी डालकर फिर से सभी में फील कर लेंगे बैटर को। इसी तरीके से सारे अप्पे को बनाकर तैयार करेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। रागी के आटे का अप्पे बनकर तैयार हो गया, बहुत ही टेस्टी और हेल्दी है ये। रवा का अप्पे से भी ज़्यादा ये सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है। इसे आप हरे धनिए की चटनी या टोमेटो केचप के साथ सर्व कर सकते हैं। आप भी इस रेसिपी को ट्राई करें। Thank you, bye.